Welcome friends, आपका बहुत बहुत स्वागत है shiksha news यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आज जो मैं आज आपको नोटिफिकेशन की जानकारी दे रहा हूँ वो नोटिफिकेशन जो आ रहा है सीआरपीएफ सीआरपीएफ में जो है पैरामेडिकल स्टाफ के लिए जो है रिक्वायरमेंट मांगे गए हैं और यह फॉर्म जो है ऑफलाइन है। बच्चा, ये फॉर्म जो है ऑफलाइन है, तो इस वीडियो को आप जो है पूरा कंप्लीट देखना, जब भी जो है आपको समझ में आएगा। मैं इसमें बताऊंगा आपको फॉर्म कैसे डाउनलोड करना है, फॉर्म आपको कहाँ भेजना है और इसमें जो है सबके लिए जो है वैकेंसी दी गई है पैरामेडिकल स्टाफ में। C R C R P F paramedical staff में जो है रिक्वायरमेंट मांगी गई है और ये फॉर्म जो है ऑफलाइन है। मैं और इसमें जो है आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा। बच्चा, अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, क्योंकि आपको जो है latest notification results admit card की जानकारी जो है आपको सबसे पहले मिलेगी। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा paramedical staff CRPF paramedical staff requirement offline form 2020। जैसा कि मैंने आपको बताया, ये फॉर्म जो है ऑफलाइन है, ऑनलाइन नहीं है और आपको जो है फॉर्म ये एड्रेस पे पोस्ट करना होगा। अभी मैं आपको बता दूंगा आपको पोस्ट कहाँ करना है, पोस्ट कहाँ नहीं करना। पोस्ट जो अपडेट है ये देख लीजिए, तेरह जुलाई दस बजकर दो मिनट पे जो है ये अपडेट डाली गई है सरकारी रिजल्ट्स डॉट कॉम पे, जिसमें मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। सीधा मैं आपको नीचे लेके चलता हूँ, नीचे लेके चलता हूँ। CRPF paramedical staff requirement 2020, central reserve police force की वैकेंसी है ये। Group B, group C, various post vacancy short detail notification. ये जो स्टार्ट होया फॉर्म जो इसका स्टार्ट हो गया है, फॉर्म जो इसका स्टार्ट होएगा बीस सात दो हज़ार बीस, बीस सात दो हज़ार बीस से स्टार्ट हो जाएगा और इसकी लास्ट डेट जो रखी गई है इकतीस आठ दो हज़ार बीस, इकतीस आठ दो हज़ार बीस इसकी लास्ट डेट रखी गई है। इस फॉर्म में सबसे अच्छी चीज़ देखिए क्या है, इस फॉर्म में अच्छी सबसे अच्छी चीज़ है कि इसमें जो है एग्ज़ाम डेट जो है पहले ही क्लियर है। एग्ज़ाम डेट जो आपका लिया जाएगा बीस बारह दो हज़ार बीस, बीस बारह दो हज़ार बीस को जो है आपका एग्जामिनेशन लिया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, एग्जामिनेशन लिया जाएगा और एडमिट कार्ड जो है आपको इस ईयर के लास्ट में यानी दिसंबर 2020 में जो है आपका एडमिट कार्ड जो है वो जारी कर दिया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैंने आपको बता दिया एप्लीकेशन जो है बीस सात दो हज़ार बीस से स्टार्ट हो जाएगा इकतीस आठ दो हज़ार बीस तक, यानी डेढ़ महीने के करीबन जो है आपको फॉर्म भरने का और फॉर्म को आप कहाँ सबमिट करना है वो भी जो है मैं आपको अभी बता दूंगा। ठीक है फ्रेंड्स, एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें, एप्लीकेशन फ़ीस क्या रखी गई है for inspector, sub inspector, SI post के लिए जो है आपको टू हंड्रेड रुपीज़ देना पड़ेगा और जो अदर स्पोर्ट्स हैं, अदर पोस्ट दी गई है इसमें, उनके लिए जो है आपको हंड्रेड रुपीज़ देना पड़ेगा। अगर आप कैटेगरी वाले में आते हैं S C S T, S C S T और ऑल कैटेगरी फीमेल के लिए जो है फ़ीस ज़ीरो रखी गई है। फ़ीस कैसे पेमेंट करेंगे ये सबसे बड़ा जो है दिक्कत होएगा, क्योंकि फॉर्म जो है ऑफलाइन है। आप फ़ीस कैसे पेमेंट करेंगे? फ़ीस जो आपको पेमेंट करनी है, एक आपको जो है बैंक में जाके जो है ड्राफ्ट बनाना है, और वो जो ड्राफ्ट बनाना है वो पोस्टल, पोस्टल ऑर्डर आईपीओ के फेवर में जो है, आ, इन्होंने लिख भी रखा है, आ, इनके जो फेवर में जो है आपको ड्रा, ड्राफ्ट बनाना होगा बैंक में जाकर। ईजिली बन जाता है, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है। और वैकेंसी की बात करें तो seven eighty nine, seven eighty nine जो है आपको वैकेंसी इसमें जो है देखने को मिलेगी, 789 वैकेंसी। और मैं आपको डिटेल वाइज बताता हूँ इसमें कौन-कौन सी वैकेंसी देखने को मिलेगी, कौन-कौन सी वैकेंसी देखने को नहीं मिलेगी। सबसे पहले बात करते हैं फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को जो है बहुत ध्यान से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, क्योंकि इसका फॉर्म जो है ऑनलाइन नहीं है, ऑफलाइन फॉर्म है। सीआरपीएफ के लिए बहुत ही अच्छे स्तर पे वैकेंसी है और सबके लिए वैकेंसी रखी गई है। टेंथ पास है तो भी, ट्वेल्थ है तो भी, ग्रेजुएशन है तो भी, अगर आपने कोई डिप्लोमा कर रखा है तो भी इसमें जो है आपके काम आने वाला है। और इस लास्ट में मैं आपको बताऊंगा फिजिकल में क्या रखा गया है, क्या नहीं रखा गया है, फीमेल के लिए कि-, कितनी पोस्ट है, कितनी नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले फर्स्ट पोस्ट की बात करते हैं, कांस्टेबल सफाई कर्मचारी फर्स्ट पोस्ट है। 121 पोस्ट आपको देखने को मिलेगी, जो वैकेंसी है 121 वैकेंसी है इसमें। एज लिमिट सबसे ज़्यादा जो है एज लिमिट मैटर करता है, काफ़ी बच्चों को जो है एज किसी किसी निकल जाती है, तो एज लिमिट देख लीजिए फ्रेंड्स। एज लिमिट जो रखी गई है कम से कम 18, ज़्यादा से ज़्यादा जो है आपको 23 साल, यानी 18 से 23 साल की जो है आपको इसमें एज लिमिट दी गई है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो class tenth, class tenth high school examination, मतलब आपको टेंथ क्लास पास होना है सफाई कर्मचारी के लिए। और आपको जो है इसमें हिंदी और इंग्लिश, हिंदी हाँ हिंदी और इंग्लिश आपको लिखनी और बोलनी आनी चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। सेकंड पोस्ट की बात करते हैं, सब इंस्पेक्टर नर्स स्टाफ की पोस्ट है, सब इंस्पेक्टर नर्स स्टाफ की पोस्ट है। 175 वैकेंसी दी गई है और आपकी एज जो है कम से कम 18 से और ज़्यादा से ज़्यादा जो है 30 साल दी गई है। Ten plus two twelfth, twelfth class आप पास होने चाहिए किसी भी बोर्ड से, और डिप्लोमा किया हुआ होना चाहिए nursing, nursing, nursing of registration, हाँ नर्सिंग का जो है आपके पास डिप्लोमा किया हुआ होना चाहिए। बीएस, अगर बीएससी नर्सिंग से है तो भी चल जाएगा। थर्ड पोस्ट की बात करें, इसमें जो है 175 पोस्ट है सब इंस्पेक्टर स्टाफ नर्स में। कांस्टेबल कुक की बात करते हैं तो 116, 116 वैकेंसी है।
एज, एज जो रखी गई है कम से कम 18 और ज़्यादा से ज़्यादा जो है 23 साल रखी गई है। क्लास टेंथ इसमें पास होना चाहिए और आपको जो है एक साल का जो है कुकिंग में जो है आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए एक साल का। नेक्स्ट बात करते हैं assistant sub inspector. Assistant sub inspector की पोस्ट है, 84 पोस्ट आपको देखने को मिलेगी। 20 से 25 साल जो है आपकी एज होनी चाहिए और ट्वेल्थ क्लास आपको पास होना चाहिए और डिप्लोमा इन फार्मेसी, फार्मेसी में जो है आपको डिप्लोमा किया हुआ होना चाहिए और ये भी रजिस्ट्रेशन, रजिस्टर होना चाहिए काउंसलिंग में। फोर्थ पोस्ट की बात करें, Hindi sorry head constable, head constable की पोस्ट है और बहुत अच्छी पोस्ट मानी जाती है हेड कांस्टेबल की। 84 पोस्ट है। इसमें जो है आपको 20, कम से कम 20 और ज़्यादा से ज़्यादा जो है आपको 25 ईयर्स की जो है, मतलब 20 से 25 ईयर आपको इसमें एज लिमिट रखी गई है। इसमें आपको टेंथ पास होना चाहिए और इसमें जो है डिप्लोमा, हाँ डिप्लोमा इन रेडियो, डिप्लोमा भी होना चाहिए इसमें। हेड कांस्टेबल नर्सिंग, अब इसमें देखते हैं नेक्स्ट पोस्ट आ रही है head constable assistant nursing. Assistant nursing में जो है हेड कांस्टेबल में 88 वैकेंसी है। 18 से 25 ईयर जो है आपको एज लिमिट होनी चाहिए, ट्वेल्थ आप पास होने चाहिए और डिप्लोमा होना चाहिए। इसमें देखिए, इसमें भी जो है आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। ऊपर जो मैंने आपको पोस्ट बताई थी उसमें जो है आपको डिप्लोमा की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसमें जो है आपको डिप्लोमा की ज़रूरत है। और मैं साफ आपको एक एक करके जो है मैं सारा सारी चीज़ बताऊंगा, ठीक है फ्रेंड्स। हाँ, ये वाला हो गया। अब नेक्स्ट बात करते हैं, कहाँ थे, एक मिनट एक minute, one second one second friends. हाँ, असिस्टेंट सब, सब इंस्पेक्टर, मैं बताता हूँ, मैं इसमें टेक्नीशियन में सब इंस्पेक्टर में जो है टेक्नीशियन की जो वैकेंसी है 64 पोस्ट है, 20 से 25 ईयर्स एज लिमिट होनी चाहिए और क्लास टेंथ पास होने चाहिए और डिप्लोमा होना चाहिए। इसमें भी डिप्लोमा की ज़रूरत है, ठीक है फ्रेंड्स। अगली बात करें, ये भी टेक्नीशियन की पोस्ट है। बाकी आप इसका नोटिफिकेशन देख लेना, मैं थोड़ा जल्दी जल्दी बता रहा हूँ क्योंकि वीडियो जो है काफ़ी लंबा हो जाएगा और सारी जो है मेरे को पोस्ट अभी कवर करना है। असिस्टेंट की पोस्ट है, इसमें भी वन वैकेंसी देखने को मिलेगी आपको। 20 से 25 ईयर की जो है आपको एज है और टेंथ प्लस होना चाहिए और प्लस आपके पास जो है डिप्लोमा भी होना चाहिए। हेड कांस्टेबल की बात कर रहे हैं, A N M head constable midwife की बात कर रहे हैं, जीरो थ्री वैकेंसी देखने को मिलेगी। 18 से 25 ईयर जो है आपकी एज होने की और ten plus two, ten plus two twelfth pass होने चाहिए आप, डिप्लोमा होना चाहिए नर्सिंग विथ रजिस्ट्रेशन, मतलब वही काउंसलिंग में जो है आपका उसमें जो है डिप्लोमा होना चाहिए।
अगली बात करते हैं तो इसमें डेंटक डेंटिक टेक्नीशियन में बात करते हैं। हेड कांस्टेबल की इसमें भी पोस्ट है, आठ वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी, अट्ठारह से पच्चीस ईयर एज, और इसमें भी जो है सेम ही है, ट्वेल्थ पास होना चाहिए प्लस डिप्लोमा होना चाहिए। असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, यहाँ ये मैंने बता ही दिया आपको। और नीचे चलते हैं, ये देखिए सारी ये वही पोस्ट है। और अब नीचे की बात कर देता हूँ, धोबी, कांस्टेबल धोबी और वॉशरमैन, इसकी जो है काफ़ी बच्चे जो है इसके लिए भी काफ़ी भरेंगे। फाइव वैकेंसी इसमें आपको देखने को मिलेगी। अट्ठारह से तेईस ईयर जो है आपकी एज होनी चाहिए, क्लास टेंथ पास होना चाहिए और वन ईयर का जो है आपके पास एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, कांस्टेबल दोबारा से जो है constable W C W by C zero three vacancy है, तीन वैकेंसी देखने को मिलेगी आपको अट्ठारह से तेईस ईयर्स, और सिर्फ इसमें जो है टेंथ पास चाहिए, कोई भी जो है आपको एक्सपीरियंस और डिप्लोमा की जरूरत नहीं है। बाकी नीचे देखते हैं, ये तो मैंने सारा बस यही सेम ही है, बाकी आप इनका नोटिफिकेशन रीड कर लेना। और मैं आपको जो है इनका फिज़िकल का बता देता हूँ, फिज़िकल में क्या-क्या होएगा क्या-क्या नहीं होने का, क्योंकि डिफेंस की जॉब है तो फिज़िकल तो आपका होएगा ही होएगा। तो फिज़िकल पे देख लेते हैं कि फिज़िकल पे इन्होंने क्या बोला गया है और क्या आपकी एज, नहीं एज नहीं, इसमें क्या चेस्ट होनी चाहिए, सब कुछ देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेल कैंडिडेट के लिए, कैटेगरी वाइज देख लेते हैं, कैटेगरी, हाइट, चेस्ट, रेस। सबसे पहले बात करते हैं हाइट की। मेल की हाइट जो 170 और फीमेल की जो है 157। चेस्ट की बात करें तो 80 होनी चाहिए और फुलाने के बाद 85, और फीमेल में जो है चेस्ट नहीं होता। रेस की बात करें तो रेस कितना कितना है, एक मिनट, इसमें रेस जो दी गई है इसमें एक किलोमीटर है शायद, हाँ एक किलोमीटर की जो है इसमें रेस है और सात मिनट तीस सेकंड में जो है आपको पूरी करनी है। और फीमेल की बात करें तो 800 मीटर की जो है इसमें रेस होएगी और छः मिनट में जो है आपको कंप्लीट करनी है। लॉन्ग जंप मेल कैंडिडेट के लिए दस फीट एंड फीमेल के लिए जो है six feet long jump. High jump की बात करें तो तीन फीट जो है मेल कैंडिडेट के लिए तीन फीट और ढाई फीट जो है फीमेल कैंडिडेट के लिए। और सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ उसमें एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ कहाँ रखे गए हैं, इसमें जो वैकेंसी है डिफेंस की कहाँ कहाँ एग्जामिनेशन सेंटर रखे गए हैं। तो आप जो है सोच समझ के भरना, क्योंकि आपको एग्जाम एग्जाम देने जो है इन्हीं शहरों में जाना पड़ेगा। सबसे पहले जो है न्यू दिल्ली मिल जाएगा आपको, हैदराबाद मिल जाएगा, गुवाहाटी मिल जाएगा, जम्मू मिल जाएगा, अजमेर, मुजफ्फ मुजफ्फरपुर, मतलब काफ़ी जो है इसमें अधिकतर अधिकतर जो है जितने भी मेट्रो सिटी है उसमें जो है आपको एग्जामिनेशन सेंटर दे दिया जाएगा, ताकि जो है आपको फिर भी कोई दिक्कत ना हो। अब सबसे बड़ी चीज़ कि आपको फॉर्म कहाँ से डाउनलोड करना है, कहाँ से डाउनलोड नहीं करना है। सबसे ज़्यादा बच्चों का जो है यही डाउट होता है, और कहाँ सेंड करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो सबसे पहले जो है आप गूगल में जो है डब्ल्यू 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 सरकारी रिजल्ट्स डॉट कॉम खोल लेना है और वहाँ पे जो है आप रिजल्ट नहीं, इसके नोटिफिकेशन के ऑप्शन पे चले जाना। C R P F paramedical staff आपको वहाँ पे दिख जाएगा। सबसे पहला वाला जो है आप लिंक खोल लेना। जैसे ही आप सबसे पहला वाला लिंक खोलोगे तो सीधा आपको लास्ट में आ जाना है। तो यहाँ पे जो है आपको डाउनलोड फॉर्म, डाउनलोड फॉर्म का जो है आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। ये देखिए यहाँ पे डाउनलोड फॉर्म का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप जो है फर्स्ट वाला जो है आप क्लिक कर लेना, डाउनलोड फॉर्म वाला जो है फर्स्ट वाला जो है आप ऑप्शन क्लिक कर देना। ठीक है, फर्स्ट वाला ऑप्शन जो है आप क्लिक कर देना डाउनलोड फॉर्म का। जैसे ही आप फॉर्म जो है डाउनलोड करेंगे तो आपका जो है फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा पीडीएफ फॉर्मेट में। आप उसको जो है प्रिंट आउट करा लेना। आप उस पर प्रिंट आउट कराने के बाद जो है आपको फॉर्म भरना पड़ेगा। जो भी उसमें मैं डिटेल दी दी गई होगी वो सारा जो है आपको फॉर्म जो है उसमें भरना पड़ेगा, जो भी डिटेल दी गई होगी। और आपको जो है सेंड कहाँ करना है, सेंड देखिए आपको इनके भोपाल के एड्रेस पे सेंड करना है। ये आपको दिख रहा होगा central police force paramedical staff examination 2020। तो आपको सेंड कहाँ करना है, ये जो आपको एड्रेस दिख रहा होगा ना, सेंड टू एप्लीकेशन फॉर्म, और उसमें जो है आप स्पीड पोस्ट करना, स्पीड पोस्ट करना, और आप टिकट से मत करना, आप स्पीड पोस्ट ही करना, क्योंकि स्पीड पोस्ट क्या होता है वो थोड़ा फास्ट पहुँचता है। तो आपको उसके बाद जो है जैसे आप डालोगे central reserve police paramedical staff 2020, ऊपर आप ये हेडिंग डाल देना। तो और उसके नीचे जो लिखना D I G P group centre C R P F Bhopal village and जो भी इनका पिन कोड नंबर है, डिस्ट्रिक्ट भोपाल और एम पी और टू फोर टू नहीं sorry four six two zero four five पे जो है आप इनके पिन कोड लिखने के बाद और उसके बाद ब्रैकेट में फ्रॉम, किसके द्वारा जो है आप ये एड्रेस जो है मतलब कौन भेज रहा है, अपना नाम, जैसे आपका नाम राहुल है, आप कहाँ से बिलोंग करते हो वो, वो डाल देना, और अपना मोबाइल नंबर जो है वो देना ना भूलना, क्योंकि मोबाइल नंबर जो है बहुत ही बहुत ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बगैर मोबाइल नंबर के जो है आप मत भेजना, क्योंकि आपको जो है अगर स्पीड पोस्ट नहीं पहुंचती या कुछ वैसे तो पहुंच जाती है, स्पीड पोस्ट करो, करोगे तो स्पीड पोस्ट ही करना, ज़्यादा आपके पैसे नहीं लेंगे। मुश्किल से आप ये मानिए कि ये पचास रुपये तक जो है आपका फॉर्म वहाँ पे चला जाएगा। अगर आप ऑनलाइन भी भरते हैं तो पचास सौ रुपये तो आपका वैसे भी लग जाना है।
ठीक है फ्रेंड्स, तो मैंने आपको ये जो है पूरा प्रोसेस बता दिया है बच्चा। अगर इस वीडियो को जो है आप ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों पे शेयर करें, फेसबुक पे, व्हाट्सअप पे, क्योंकि ये फॉर्म जो है आप ऑनलाइन नहीं है, ऑफलाइन फॉर्म है। सबसे पहले जो है आपको डाउनलोड करना होगा, और अगर आप एस सी एस टी में आते हैं तो आपके लिए जो है कोई फ़ीस नहीं है। अगर आप कैटेगरी जैसे आप अगर you are candidate में आते हैं तो आपको दो सौ रुपये देने पड़ेंगे, सौ रुपये देने, ऑल ऑल अदर पोस्ट के लिए आपको सौ रुपये देने पड़ेंगे। फिर आपको भेजना कहाँ है वो मैंने आपको बता दिया। सबसे पहले जो है आपको बैंक में जाके जो है सबसे पहले ड्राफ्ट बनाना होगा। ड्राफ्ट में अपने डॉक्यूमेंट लगाने होंगे सारे, जैसे आधार कार्ड हो गया, फ़ोटो हो गई और क्वालिफिकेशन हो गया। अगर आपके पास कोई डिप्लोमा का सर्टिफिकेट है वो वो लगा देना। अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो आप वो भी लगा सकते हैं। तो यही सारी चीज़ है, मैंने इसमें जो है आपको पूरा सारा कवर करा है। बाकी मैंने आपको बता भी दिया है फॉर्म कैसे भरना है, कैसे नहीं भरना, कहाँ से डाउनलोड करना है। अभी अगर इसका अगली वीडियो में जो है मैं, अगर आप मेरे को 500 कमेंट करते हैं, 500 अगर आपके कमेंट आते हैं, लाइक आते हैं, शेयर आते हैं, तो मैं जो है आपको फॉर्म आपको कहाँ पे सेंड करना है पूरा मैं आपको प्रोसेस बताऊंगा और बिल्कुल लिख के बताऊंगा इसमें। वैसे तो मैंने आपको बता दिया सेंड कहाँ करना है कहाँ नहीं करना, बट मैं जिसका फॉर्म भर के भी दिखाऊंगा। अगर कोई बच्चा बोलता है कि मेरे पे कमेंट आते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आते हैं, लाइक आते हैं, शेयर शेयर आप ज़्यादा से ज़्यादा पे करो ताकि जो है और भी बच्चों की जो है हेल्प हो सके। और ये डिफेंस की जॉब है तो आप जो है इसको ऑल ओवर इंडिया से जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। अब आप जो है मेरे को कमेंट में ये मत बोलना कि मैं यहाँ से हूँ, मैं वहाँ से हूँ, मैं फॉर्म भर सकता हूँ या भर सकती हूँ। तो आप जो है इसको ऑल ओवर इंडिया से जो है आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। बस आपके पास जो है इंडिया की जो है बस भारतीय नागरिक होना चाहिए बस। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैंने बता दिया पूरा प्रोसेस। CRPF paramedical staff के लिए रिक्वायरमेंट है। फॉर्म जो है ऑफलाइन है, ऑनलाइन नहीं भरा जाएगा फॉर्म। और फॉर्म जो स्टार्ट इनकी डेट इन्होंने बताई गई है बीस सात से इकतीस आठ दो हज़ार बीस। एग्जामिनेशन डेट बिल्कुल क्लियर है एंड और किसी की तरह नहीं है जैसे रेलवे, एसएससी, पता पता नहीं है, जब होगा ले लेंगे, जब मन है नहीं है, कोई मतलब ही नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। पहले से ही डेट डिसाइड कर दी है। इकतीस आठ तक आप फॉर्म भर सकते हैं और बीस बारह बीस दिसंबर को जो है आपका एग्ज़ाम ले लिया जाएगा। इन्होंने साफ साफ कह दिया है। 789 आपको पोस्ट मिलेगी और बहुत ही अच्छे अच्छे स्तर पे पोस्ट है। टेंथ वाले बच्चों के लिए भी है, जिन्होंने सिंपल टेंथ करी है उनके लिए भी है, ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए भी है, ग्रेजुएशन वाले बच्चों के लिए, सबके लिए जो है इसमें पोस्ट है।
बाकी जो है आप सारा जो है रीड कर लेना, अपनी अपनी क्वालिफिकेशन के हिसाब से देख लेना। और एग्जामिनेशन सेंटर भी इन्होंने बता दिया है, फिजिकल भी बता दिया है कि फिजिकल में क्या-क्या होएगा और फिजिकल में क्या-क्या नहीं होएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैंने जो है आपको इस वीडियो के माध्यम से जो है पूरा बताने के लिए पूरा प्रोसेस बता दिया है। और इस वीडियो को है मैं बार-बार इसलिए ही कह रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों पे शेयर करें ताकि जो है और भी बच्चों की जो है हेल्प हो सके। और shiksha news को जो अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको जो है यहाँ पे all notification results admit card की जानकारी जो है आपको सबसे पहले मिलती है। और अगर आपके आपने सब्सक्राइब कर लिया, अगर आपके आप दोस्तों पे शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों पे शेयर करें ताकि जो है उनकी भी जो है हेल्प हो सके। shiksha news का यही उद्देश्य होता है कि आपकी भी हेल्प हो और आपके जो भाई बहन जिनको नहीं पता फिर उनको बाद में पता चलता है तो फिर वो है फॉर्म की डेट निकल जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगर इस भर्ती के रिगार्डिंग आपका कोई भी डाउट हो, कोई भी इंक्वायरी हो, तो आप जो है मेरे को कमेंट पे बताइए, मैं आपको जो है पर्सनली रिप्लाई करूँगा। अगर आपका कोई भी डाउट होता है तो आप जो है मेरे को shiksha news की shiksha news की जो है मेल आईडी है, कमेंट है, ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे कर सकते हैं। ठीक है, तो वो चीज़ जो है वो सब आपके लिए खुली हुई है। आपको कोई भी डाउट होता है इकतीस आठ दो हज़ार बीस तक आप इसका फॉर्म सबमिट करा सकते हैं। और स्पीड पोस्ट ही कराना, उससे पहले जो है आपको बैंक ड्राफ्ट बनवाना पड़ेगा। अब बैंक में ड्राफ्ट क्या होता है, आप बैंक में जाओगे, एक आपको स्लिप मिलती है, आप बोल देना बैंक में कि हमें ड्राफ्ट बनाना है, किसके फेवर में बनाना है, मैंने आपको नाम बता दिया है, इनके फेवर में आपको ड्राफ्ट बनवाना है। अगर आप देख लेना आप कौन सी पोस्ट के लिए भरना चाहते हो, अगर आप इंस्पेक्टर सब इंस्पेक्टर वाले के लिए भरना चाहते हो तो दो सौ रुपये का बनेगा। अगर आप उससे जैसे सफाई कर्मचारी उनके लिए भरना चाहते हो तो आपका सौ रुपये ड्राफ्ट बनेगा। फीमेल तो इस फॉर्म को ज़रूर से ज़रूर भरना, क्योंकि उनसे कोई पैसा नहीं लिया जा रहा है। और एस सी एस टी वाले बच्चे वो तो इस ऐसी ऐसी जॉब का ज़रूर से ज़रूर फ़ायदा उठाएं उठाएं जिसमें फ़ीस नहीं होती, क्योंकि सरकार ने आपके लिए जो है बहुत ज़्यादा छूट दे दी दे दी गई है एस सी एस टी वाले बच्चों से, तो खासकर मैं कह रहा हूँ, और फीमेल से भी मैं कह रहा हूँ, क्योंकि हर जगह देखिए अगर you, you are candidate की 500 फीस है तो उनकी जो है हाफ फीस होती है, 250 फीस होती है, है ना। कहीं भी देखिए उनका रिलैक्सेशन जो है ज़्यादा से ज़्यादा ही मिलता है। अगर you are candidate की मेरिट 80 जाती है तो उनकी 70 जाती है, है ना। तो यही सारी चीज़ें, फॉर्म आप ज़रूर से ज़रूर भरना। कोई भी डाउट होता है, कोई भी इंक्वायरी होती है तो आप जो है shiksha news यूट्यूब चैनल को जो है सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकन जरूर दबा दें और कमेंट सेक्शन पे बता देना अगर आपका किसी भी तरह का जो है डाउट होता है। और हमारी टीम जो है आपको ज़रूर से ज़रूर रिवर्ट करेगी और ये जो है जानकारी बताएगी। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए फ्रेंड एंड करते हैं। और आपको जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं और वीडियो के साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद फ्रेंड्स।